नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। भारत और न्यूजीलैंड के बीच आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में साउथहैम्पटन के द एजिस बाउल में मुकाबला खेला गया था। टीम इंडिया को मैच के छठे दिन न्यूजीलैंड ने 8 विकेटों से हरा दिया और वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का खिताब अपने नाम कर लिया। फाइनल मैच में न्यूजीलैंड के उभरते हुए तेज गेंदबाज Kyle Jamieson ने घातक गेंदबाजी की और टीम इंडिया को झकझोर दिया था। ये Kyle Jamieson की गेंदबाजी ही थी कि टीम इंडिया पहली पारी में 217 रनों पर ऑल आउट हो गई और दूसरी पारी में महज 170 रन बना पाई। पहली पारी में Kyle Jamieson ने रोहित शर्मा और विराट कोहली जैसे बल्लेबाजों का विकेट निकाला था। इसके बाद निचले क्रम के बल्लेबाजों को भी जल्द ही निपटा दिया था। दूसरी पारी में जब टीम इंडिया संभलने की कोशिश कर रही थी तब Kyle Jamieson ने ही टीम इंडिया को 2 झटके जल्दी जल्दी देकर पटरी से उतार दिया था। Kyle Jamieson ने भारतीय कप्तान विराट कोहली को दोनों पारियों में आउट किया था। जेमिनसन के इस प्रदर्शन से भारत के महान बल्लेबाज Sachin Tendulkar काफी प्रभावित हुए हैं। तेंदुलकर ने जेमिनसन को लेकर कहा है कि कीवी टीम का युवा खिलाड़ी world cricket के शानदार ऑलराउंडर्स में से एक बनेगा। पूर्व भारतीय कप्तान तेंदुलकर ने अपने यूट्यूब चैनल पर कहा, जेमिनसन एक शानदार गेंदबाज है और न्यूजीलैंड टीम के लिए उपयोगी ऑलराउंडर है। वो ये world cricket के शानदार ऑलराउंडरों में से एक बनने जा रहा है। जब मैंने उन्हें पिछले साल न्यूजीलैंड में देखा था तो उन्होंने मुझे बल्ले और गेंद दोनों से काफ़ी प्रभावित किया था। 26 साल के जेमिनसन ने 2020 की शुरुआत से अब तक केवल 8 ही टेस्ट मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने 5 बार 5 या उससे ज़्यादा विकेट हासिल किए हैं। कीवी गेंदबाज ने डब्ल्यूटीसी के फाइनल की पहली पारी में 31 रन देकर 5 विकेट और दूसरी पारी में 30 रन देकर 2 विकेट चटकाए थे। उनके इस प्रदर्शन की बदौलत उन्हें मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार मिला था। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।